हेलो दोस्तों, विंडोस का नया अपडेट अक्टूबर 2020 आ चुका है, जिसका नाम विंडोस 10 20H2 भी है, इसका मतलब हो है 2020 का सेकेंड हाफ, और ये एक माइनर अपडेट है, में अपडेट की तरह बड़ा अपडेट नहीं है, इसमें ज्यादा तर OS में इंप्रूब्मेंट की गई है, जैसे मंतली अपडेट में होते हैं, इसके अलाबा कुछ नए फेचर्स भी आट किये गए हैं, जो कि मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ, तो दोस्तों, सबसे पहले आपको इस अपडेट को पाने के लिए, आपको कम से कम Windows 10, यानि 2019 का अपडेट हो आप पुराने वरिजन पर हैं, तो आपको अपडेट होने में तुरा टाइम लग सकता है, और अगर अभी आपको अपडेट नहीं आया है, तो आप इंतजार करें, अपडेट जल्द ही आ जाएगा, तो दोस्तों, ये अपडेट में 2020 अपडेट की तरह बहुत बड़ा नह ही है, इसमें जाहतेर इंप्रूब्मेंट किये गए हैं, बग फिक्स और अप्टिमेजर से नहीं, पर इसके लावा कुछ नए फीचर्स भी आट किये गए हैं, जिसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ, तो दोस्तों, आईए विंडोस 10 के होते थे, तो consistent नहीं लगता था, वहीं अब October 2020 अपडेट में एक जैसा accent दे दिया गया है, पुर्य स्टार्ट मेन्यू को, जो कि अब ज़्यादा clean और minimalistic दिखाई देता है, और आपके background का हिसाब से ये खुद को adjust करता है, तो आप जिस color का background लगाएंगे, उसके हिसाब स इसका color भी change होगा, जो कि design-wise काफी अच्छा दिखता है, इसके लगा दोस्तों आपको नया chromium-based Microsoft Edge, अब इस update में आपको pre-install मिलेगा, अगर अभी तक अपने install नहीं किया है, तो अब आपका automatic install हो जाएगा, और चुकि ये chromium-based है, तो ये बिलकुल chrome browser जैसा ही चलेगा, parts को इसमें save करके रख सकते हैं, Microsoft Google Chrome का chromium को ही यूज़ करके Google Chrome को टकर दे रहा है, और market share में भी ये काफी ज़्यदा improve हो रहा है, और जबकि अब ये नए update के साथ pre-install रहने लगा है, तो अब ये Chrome को और ज़्यदा टकर देगा, और अब Windows आपको Microsoft Edge यूज़ करने के लिए ब देख सकते हैं Microsoft Edge का, इसके लब दूस्तों इसमें touch interface में भी improvement किया गया है, जैसे पहले आपको touch के लिए खुद से इसमें desktop mode और tablet mode on करना पड़ता था, तो आप touch इसके नवाले 2-in-1 devices में, अब जैसे ही आपकी boot को अलग करेंगे, तो आपका touch interface automatically on हो जाएगा, जो कि touch के लि और desktop mode के हैसा से यह बचाएगा, इसके लब दूस्तों setting में भी improvement किये गया है, control panel से और वीचे जो बाहर आ रही है, और normal setting में आ रही है, जैसे कि आप screen के refresh rate setting से ही change कर सकते हैं, तो आप धीर दरे control panel के सारे options आप setting में आने लगे हैं, ताकि आपको कई सारे setting के लिए control panel में ज games अपने PC में खेल सकते हैं, तो दोस्तों ये थे Windows 10 October 2020 update के कुछ नए improvements और features, ये कुछ ज़्यादा बड़े-बड़े features नहीं है, बस minors है, इसलिए कोई बड़ा major update नहीं है, आपको इसे install करने के लिए कोई जल्दी करने के ज़रत नहीं है, आपको जब भी update आएगा तभी आ अच्छा लगत प्लीज लाइक, कमेंट, सेर कर दें और इस चलों को सब्सक्राइब करना और बेल आइकनो के क्लिक करना भी ना भूले, so thanks for watching.